हम लोग quantum number पढ़ रहे थे, तो देखिए quantum number कितने प्रकार के होते हैं। Quantum number चार प्रकार के होते हैं। मुख्य quantum number, दिग्गंशी quantum number जिसको एजीमुथल quantum number बोलते हैं, तीसरा होता है मैग्नेटिक quantum number और चौथा है स्पिन quantum number. ये चार प्रकार के quantum number होते हैं। ठीक है, ये चारों का काम क्या है? चारों का वर्क यही है कि किसी भी एटम में इलेक्ट्रॉन के पोजीशन को ये डिफाइन करते हैं। मतलब किसी भी एटम में इलेक्ट्रॉन किस प्रकार व्यवस्थित है वही बताते हैं। ठीक है, तो हमने इसके के पहले एक पार्ट किया था, ये वीडियो का सेकंड पार्ट है। इसमें हम क्वेश्चन से शुरू करते हैं जो सेकंड टाइप है इसमें। जैसे कि मान लीजिए आपसे कोई कह दे कि नाइट्रोजन में पांचवें इलेक्ट्रॉन के लिए, फिर से सुनिए, कोई कहे आपसे कि भाई साहब बताइए नाइट्रोजन में पांचवें इलेक्ट्रॉन के लिए चारों quantum number का मान बताइए। देखिए फिर से कि quantum number क्या बताता है। Quantum number यही बताता है कि किसी भी एटम में जो इलेक्ट्रॉन है ना, वो उसका मूवमेंट, उसकी पोजीशन और उसकी स्थिति को बताएगा, वो किस प्रकार व्यवस्थित है वो बताएगा। ठीक, तो मान लीजिए ये हमारा क्या है, सो नाइट्रोजन का परमाणु है, और ये परमाणु में जो सेंटर में होता है उसको नाभिक बोलते हैं। इस नाभिक में हमारा क्या होता है, प्रोटॉन होता है। ठीक, इसके अराउंड यानी जो ऑर्बिटल इसके है चारों ओर, इस ऑर्बिटल में हमारा क्या करता है, इलेक्ट्रॉन मूव करता है। हम जानते हैं कि नाइट्रोजन में कितने इलेक्ट्रॉन है, सेवन इलेक्ट्रॉन है। तो पूछा गया है कि सेवन इलेक्ट्रॉन में जो पांचवा इलेक्ट्रॉन है उसके लिए इन चारों का नाम आप बता दीजिए, यानी कि चारों का पोजीशन बताइए। ये पांचवें इलेक्ट्रॉन के लिए पूछा गया आपसे। तो सबसे पहले हमको करना क्या है, इस नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे, यानी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे। ठीक, तो नाइट्रोजन में कितने एटॉमिक नंबर होता है इसका, सेवन। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, one S two, two S two and two P three, यही होगा इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। हम जानते हैं एस में कितने ऑर्बिटल होते हैं, एक ऑर्बिटल। एस में कितने ऑर्बिटल होते हैं, एक ऑर्बिटल, और पी में कितने ऑर्बिटल होते हैं, तीन ऑर्बिटल होते हैं। तो पांचवें इलेक्ट्रॉन के लिए पूछा गया है, तो इस ऑर्बिटल में कितने इलेक्ट्रॉन, दो हमने भर दिया, इसमें भी दो हमने भर दिया, इसमें कितने इलेक्ट्रॉन है, तीन, वन टू थ्री, ये तीन इलेक्ट्रॉन इधर भी फिल हो गए। क्या पूछा गया आपसे, पांचवें इलेक्ट्रॉन के लिए आपको पूछा गया है कि चारों quantum number का मान बताना है। ठीक, तो पहले हम लोग डिसाइड करेंगे कि पांचवा इलेक्ट्रॉन किस ऑर्बिटल में पड़ रहा है, यानी कि किस सेल में पहले पड़ रहा है। तो देखिए दो इलेक्ट्रॉन यहाँ हो गए, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ, पहले हम लोग इधर से चलते हैं, पहले वन एस फिर टू एस फिर टू पी। तो पहले वन एस में हमने दो इलेक्ट्रॉन भरा, उसके बाद फिर टू एस में दो इलेक्ट्रॉन भरा, चार इलेक्ट्रॉन, और टू पी में हमको पांचवा इलेक्ट्रॉन फाइंड आउट करना है, लेकिन इसमें कितने इलेक्ट्रॉन है, तीन इलेक्ट्रॉन है। तो पहला इलेक्ट्रॉन जो होगा यही वाला, यही हमारा क्या होगा, पांचवा इलेक्ट्रॉन होगा। इसी इलेक्ट्रॉन के लिए आपको चारों Quantum number का क्या करना है, मान बताना है। तो देखिए दो दो चार और दो, दो दो चार और पांचवा इलेक्ट्रॉन हमारे इसी में पड़ेगा, यानी टू पी थ्री में कहा जाए तो हमारा पांचवा इलेक्ट्रॉन पड़ेगा। इसी में ये जो पहला इलेक्ट्रॉन है इसी के लिए हमको चारों का मान बताना है। तो देखिए हमने कहा था जो फ्रंट में नंबर होता है यही आपका क्या होता है, एन होता है। तो यहाँ एन का मान कितना आया है, दो। क्लियर। हमने पी का एल के लिए कितना मान होगा, एक रिलेशन होता है, आपको पता होना चाहिए। वो रिलेशन क्या होता है, रिलेशन ये होता है कि जब एल का मान जीरो हो तो वह एस आर्बिटल होगा, जब एल का मान वन हो तो पी आर्बिटल होगा, जब एल का मान दो हो तो वह डी आर्बिटल होगा, जब एल का मान तीन हो तो कौन सा आर्बिटल होगा, एफ होगा। तो देखिए पी है तो पी है तो पी के लिए हमारा एल का मान कितना होगा, वन होगा। देखिए तो पी के लिए जाएंगे तो एल का मान कितना होगा, वन, यानी कि यहाँ से अगर एन बराबर दो है तो एल बराबर हमारा कितना निकल जाएगा, वन हो जाएगा। क्लियर। अब जो चौ तीसरा है, यानी कि दो तो हमको पता चल गया, एन और एल पता चल गया, तीसरा हमको पता करना है कौन सा, यम। यम का जो मान होता है ना वो एल पे डिपेंड करता है। किस प्रकार, माइनस एल से प्लस एल तक। क्लियर। यानी कि देखो एक्चुअली में ना यम हमको यही बताता है कि नंबर ऑफ ऑर्बिटल, कितने ऑर्बिटल हैं। तो देखिए यहां से अगर हम लोग इस एल के लिए, यानी कि एल बराबर वन तो हमको मान मिला है, लेकिन इससे हमको एन का मान निकालना है तो हमको किस प्रकार चलना पड़ेगा, माइनस वन से कहाँ तक चलना पड़ेगा, प्लस वन तक चलना पड़ेगा। ठीक है, तो माइनस वन से प्लस वन तक चलेंगे तो ये देखिए किस प्रकार होगा, माइनस वन से तो माइनस वन हो जाएगा, फिर जीरो हो जाएगा और फिर क्या हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा। देखिए माइनस वन से हमने प्लस वन तक चल दिए। अब ये कितने ऑर्बिटल हो गए, बेसिकली ये तीन ऑर्बिटल हो गए। देखिए ये तीन ऑर्बिटल हमको पता चल गया, यही तीन ऑर्बिटल बेसिकली हैं हमारे। तो इन तीन ऑर्बिटल में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, एक दो तीन, यही तीन इलेक्ट्रॉन है। लेकिन हमारा जो पांचवा इलेक्ट्रॉन है वह इस ऑर्बिटल में पड़ा हुआ है, इस ऑर्बिटल में। तो इस ऑर्बिटल में यम के लिए हमारा कौन सा मान होगा, देखिए यही तो ऊपर वाला यम का मान होगा, यानी कि इस ऑर्बिटल के लिए जो हमारा यम का मान होगा वो कितना होगा, माइनस वन होगा। क्लियर। लेकिन यस के लिए जाएंगे तो यस के लिए क्या होता है, यस हमारा बताता है स्पिन अपवर्ड की डाउनवर्ड। ठीक है, तो देखिए इसका जो सिरा है वो अपवर्ड डायरेक्शन में है, तो इसके लिए हमारा जो यस का मान होगा वो कितना होगा, प्लस हाफ होगा।
क्लियर? तो देखिए हमारा जो क्वेश्चन था, हमारा क्वेश्चन था कि नाइट्रोजन के पांचवें इलेक्ट्रॉन के लिए चारों Quantum Number का मान बताना। तो इसके लिए हमने चारों Quantum Number का जब मान निकाले हैं तो क्या निकल के आया है, एन बराबर कितना आया है दो, एल बराबर कितना आया है वन, एम बराबर कितना आया है माइनस वन और एस बराबर कितना आया है प्लस हाफ। क्लियर? ये चारों Quantum Number हमको पता चल गए। किसके लिए? इस नाइट्रोजन के लिए। क्या बताएगा? देखिए बताएगा ये कि इसका जो पांचवा इलेक्ट्रॉन है ये दूसरे सेल में है, और ये पांचवा इलेक्ट्रॉन जो दूसरे सेल में है तो उस सेल के अंदर सब सेल होता है। तो यल हमको बताएगा क्या, ये पी ऑर्बिटल यानी कुछ इस प्रकार का इसका शेप है, डबल डम्बलाकार। क्लियर? इस प्रकार का क्या है वो हमारा ऑर्बिटल है। अच्छा, उस ऑर्बिटल में यम का मान कितना है, यम का मान तीन बार वैरी करता है, तो यम का मान कितना हो गया माइनस वन। अच्छा, इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट कि, किस प्रकार है, अपवर्ड डायरेक्शन, यानी यस का मान कितना हो गया प्लस हाफ। यही तो बताता है position of electron. Quantum number किसी भी इलेक्ट्रॉन के लिए एटम में बताएगा उसका पोजीशन कि किस प्रकार है, वो कहाँ है और किस प्रकार वो व्यवस्थित है। क्लियर? आइए सेकंड नंबर क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड नंबर क्वेश्चन हमारा ये है कि देखिए आपके सामने एक फ्लोरीन लिया गया है, फ्लोरीन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखा गया है, एटॉमिक नंबर कितना होता है इसका नाइन होता है। लिखा गया क्या, one S one two S sorry one S two, two S two and two P five. अब देखिए फ्लोरीन में हम जानते हैं कि नाइन इलेक्ट्रॉन होता है। इस नाइन इलेक्ट्रॉन में किसी भी इलेक्ट्रॉन के लिए, अब ये फ्लोरीन नहीं, आप कुछ भी ले सकते हो, क्लोरीन, आर्गन, मतलब जितना भी एटम होता है या एलिमेंट होते हैं, किसी का आप एग्जिट कर सकते हो, ले सकते हो उसको और उससे पता कर सकते हो कि किसी भी इलेक्ट्रॉन के लिए चारों Quantum Number का मान पता करना है। जैसे कि मान लीजिए इसी में ले लीजिए, इसी में आपको पता करना है कि फ्लोरीन में नाइन इलेक्ट्रॉन है, लेकिन नाइन इलेक्ट्रॉन में हमको ये पता करना है कि तीसरे इलेक्ट्रॉन के लिए चारों Quantum Number का मान, किस इलेक्ट्रॉन के लिए, तीसरे इलेक्ट्रॉन के लिए किसका मान, एन, एल, एम और एस, इन्हीं चारों का मान हमको पता करना है तीसरे इलेक्ट्रॉन के लिए। तो देखिए सबसे पहले हमारा ये काम होता है कि हमको पता करना होता है कि तीसरा ऑर्बिटल, तीसरा इलेक्ट्रॉन हमारा कहाँ होगा। तो इसके लिए हम लोग ऑर्बिटल ड्रा कर लेते हैं पहले। तो अगर इसमें हम लोग देखेंगे, देखिए यस के कितने ऑर्बिटल होते हैं, एक ऑर्बिटल होता है। तो अगर इसमें हमको पता करना हो तो देखिए यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन हो गए, इसमें हमारे कितने इलेक्ट्रॉन है, दो इलेक्ट्रॉन, और इसमें कितने इलेक्ट्रॉन है, पांच इलेक्ट्रॉन। तो एक एक इलेक्ट्रॉन पहले भरा जाता है, तो one two three four five count कर लीजिए, ये ऑर्बिटल होता है। ठीक, अब देखिए इधर भी हमारे नाइन इलेक्ट्रॉन हो गए हैं, दो दो चार और पाँच नौ।
अब हमको क्या पूछा गया तीसरे इलेक्ट्रॉन के लिए, तो सबसे पहले हमारा यही काम है कि वो तीसरा इलेक्ट्रॉन हम लोग ढूंढेंगे कहाँ पे है हमारा तीसरा इलेक्ट्रॉन। देखिए दो इलेक्ट्रॉन तो पहले यहाँ पे फिल हो गए, क्लियर। अब ये हमारा जो तीसरा इलेक्ट्रॉन है यही है, पहले तो इसी को हम लोग भरते हैं ना, ये तीसरा इलेक्ट्रॉन यही है। तो तीसरा इलेक्ट्रॉन हमारा कहाँ किसमें पड़ा है, टू एस टू में, यानी टू एस टू में हमारा कौन सा इलेक्ट्रॉन है, तीसरा इलेक्ट्रॉन है, क्लियर। इसी इलेक्ट्रॉन के लिए हमको पता करना है। देखिए जो फ्रंट का नंबर होता है क्या होता है आपका, एन होता है, तो एन बराबर हमारा पता चल जाएगा दो। यस के लिए एल का मान कितना होता है, जीरो होता है, क्लियर। और यल यम का जो मान होता है वो यल पे डिपेंड करता है, तो चूंकि यम का मान यल पे डिपेंड करता है तो यहाँ पे यल का मान कोई एग्जिट नहीं किया, यल का मान जीरो हुआ, तो इस कंडीशन में यम का मान भी क्या होता है, जीरो होता है, क्लियर। तो देखिए अब यहाँ पे किस इलेक्ट्रॉन के लिए पता करना है आपको, तीसरा इलेक्ट्रॉन। तो इसका मूवमेंट देखिए किस प्रकार है, अपवर्ड डायरेक्शन है, यानी यस का मान कितना हो गया, प्लस हाफ। ये चारों Quantum number पता चल गया। अब देखिए एक्चुअली में यम बताता है क्या, नंबर ऑफ ऑर्बिटल। तो यहाँ पे देखिए यम का कितने मान मिले हैं, केवल एक, यानी कि जीरो। तो ऑर्बिटल में हमारा कितना होगा, केवल एक ही होगा, यानी कि यल एन का मान दो मिल गया, एल का मान कितना मिल गया जीरो, और यम का मान कितना मिल गया जीरो, और एस का मान कितना मिल गया प्लस हाफ। यही है Quantum number. Quantum number बस बेसिकली यही बताता है कि किसी भी एटम में किसी भी इलेक्ट्रॉन के लिए आप उसकी पोजीशन को फाइंड आउट कर सकते हो, उसके पोजीशन को पता चला पता कर सकते हो कि उसके किसी भी इलेक्ट्रॉन के लिए उसका पोजीशन क्या है, उसके चारों Quantum number किस प्रकार डिफाइन किए जा सकते हैं। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। Thank you, bye bye.